आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ करेले की ऐसी sabji ki recipe जो बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। बहुत ही अनोखे स्टाइल में हम ये करेले बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने आधा किलो करेले लिए हैं जिन्हें अच्छे से धो लिया था। करेले से आगे पीछे का थोड़ा थोड़ा हिस्सा निकाल देंगे और अब इन्हें इस तरह कट कर लेंगे। तो मैं गोल गोल पीसेस में इसे कट कर रही हूँ और करेले को मैंने छीला नहीं है, ध्यान दीजिएगा इसका छिलका नहीं निकालना। हम छिलका नहीं निकाल रहे हैं फिर भी जो karele ki sabji है ना बहुत बढ़िया बनेगी, बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। तो सारे करेले आपको इसी तरीके से कट करके तैयार कर लेने हैं। अगर इनके बीज मोटे लाल वाले पके हुए हैं तो उन्हें आप निकाल देना, लेकिन मेरे जो करेले हैं ना उनके बीज बिल्कुल भी पके हुए नहीं हैं। सारे करेले मैंने कट कर लिए हैं। अब देखिए अब आपको क्या करना है जिससे आपके karele ki sabji बिल्कुल कड़वी ना बने। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप लेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और करेलों में डाल देंगे। पहले करेलों को एक बोल में डालना है, फिर इसमें हल्दी पाउडर डालना है। और ये एक चम्मच नमक लिया है, ये भी डाल दिया है। नमक और हल्दी को बहुत ही अच्छे तरीके से करेलों में मिक्स कर लेंगे। ये नमक और हल्दी डालने से आपके जो करेले हैं ना बिल्कुल भी कड़वे नहीं रहेंगे और चिंता मत कीजिए, इस नमक का बहुत ज़्यादा खारापन भी इनमें नहीं रहेगा। करेलों को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें और 10-15 मिनट बाद आप देखेंगे, ये देखिए करेलों ने नमक और हल्दी डालने की वजह से सारा कड़वा पानी छोड़ दिया है। और अब आपको क्या करना है, इन्हें इस तरीके से हाथों से दबाना है ताकि से करेलों के अंदर जो कड़वा पानी है ना वो सब निकल जाए। देखिए जब हम नमक और हल्दी लगाकर इन्हें रख देते हैं ना तो ये हल्के से सॉफ्ट भी हो जाते हैं, क्योंकि ये नमक और हल्दी की वजह से मैरिनेट हो जाते हैं। करेलों को निचोड़ कर आपको इन्हें साफ़ पानी में डालते जाना है। सारे करेलों को ऐसे ही अच्छी तरीके से दबा दबा कर निचोड़ेंगे। तो ये देखिए हमने सारे करेले निचोड़ लिए हैं और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इससे ये पानी निकला है, ये एकदम कड़वा पानी है, इसे आप फेंक देंगे। और ये जो करेले हैं हमने साफ़ पानी में डाल दिए थे, हम इसमें बहुत अच्छे से इन्हें धो लेंगे और निचोड़ निचोड़ कर फिर से अलग निकाल लेंगे। तो इस तरह करेलों में जो नमक था ना वो भी ज़्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि हमने इन्हें धो लिया है तो नमक काफ़ी हद तक निकल जाएगा। तो अच्छे से दबा दबा कर आपको इन्हें निचोड़ लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे करेलों को पानी से धोकर निचोड़ कर निकाल लिया है। अब आपको क्या करना है, आपको गैस पर रखना है एक पैन और इसमें आपको थोड़ा सा ऑयल डालना है। मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इस तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप कोई सा भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें ये करेले डाल दें। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर करेलों को हल्का सा आप शैलो फ्राई कर लेंगे।
आप इन्हें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ऐसे शैलो फ्राई करेंगे। इस तरह करेले की जो सब्ज़ी है बहुत ही टेस्टी बनेगी और करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर लगभग पाँच छः मिनट के लिए मैंने इन्हें शैलो फ्राई कर लिया है। कलर आप देख सकते हैं चेंज हो गया है और ये हल्के सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ करें और इन्हें अलग बर्तन में निकाल लें। अब इसी पैन में मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दिया है, लगभग थ्री टेबल स्पून के करीब। जब तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच इसमें जीरा डाल दें, आधा चम्मच दरदरा कुटा हुआ साबुत धनिया डाल दें, आधा चम्मच ही आप इसमें डाल दें साबुत सौंफ। और अब यहाँ पर जा रहा है एक चौथाई चम्मच हींग। सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। Karele ki sabji में और सब्जियों के मुकाबले तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है। अब ये मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइसेस में कट करके लिया है और ये इसमें डाल दिए हैं। इन्हें मीडियम फ्लेम पर हम थोड़ा सा भून लेंगे। जो प्याज है इसे बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, लगातार चलाते हुए ऐसे भून लेना है। अब ये इसमें जा रहा है लहसुन, डेढ़ चम्मच लहसुन डाला है और लहसुन को मैंने घिस के डाला है। एक हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल दिया है। इन्हें भी मिक्स करेंगे और प्याज के साथ में थोड़ा सा भून लेंगे। इस सब्जी में अभी हम आगे एक ख़ास चीज़ डालेंगे जिससे ये सब्ज़ी सुपर टेस्टी बनने वाली है। इस स्टेज पर इसमें जा रहा है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा और ये तीखा कम होता है। मसालों को मिक्स कर लेंगे और हल्का सा भून लेंगे। तो मसाले हमारे भुन के हो चुके हैं तैयार। और अब जो करेले हमने शैलो फ्राई करके रखे हुए थे ना, वो हमें इसमें डालने हैं। तो ये करेले डाल देते हैं। अभी कुछ मसाले इसमें और जाएंगे। यहाँ पर जा रहा है एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, साथ ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ सौंफ पाउडर, आधा चम्मच इसमें जा रहा है नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि स्टार्टिंग में हम नमक करेलों में डाल चुके हैं कड़वापन निकालने के लिए। तो चाहे आप कितना भी धो लें, थोड़ा सा नमक रह ही जाता है, तो नमक आप कम ही डालें। सारे मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही भून लेंगे। उसके बाद आप इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर कम से कम सात से आठ मिनट के लिए कुक होने दें। बीच बीच में एक दो बार आप इसे चला सकते हैं। सात आठ मिनट बाद ये देखिए करेले कुछ इस तरीके से तैयार हो गए हैं। मैंने इन्हें एक बार चला दिया है, ऊपर नीचे कर दिया है। ये देखिए अभी इनमें हल्की सी कसर बाकी है, पूरी तरीके से कुक नहीं हुए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे फिर से कवर कर दूँगी लगभग छः से सात मिनट के लिए और। तो इसे कवर कर देते हैं। तो यहाँ पर छः सात मिनट बाद अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ और अब हम अपने करेलों को चेक करेंगे। तो एक बार पहले मैंने मिक्स कर दिया है बहुत अच्छे से और मुझे लग रहा है कि अब ये जो करेले हैं ना परफेक्टली कुक हो गए हैं। और अब जो करेले हैं इन्हें सुपर टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है टू टेबल स्पून आम का अचार का मसाला और ये इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास आम का अचार का मसाला ना हो तो आप कच्चा आम घिसकर डाल सकते हैं या एक चम्मच इसमें आप आमचूर पाउडर डाल सकते हैं। अब लास्ट में आधा चम्मच डाल दिया है गरम मसाला। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं और दो मिनट कुक करने के बाद आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। और अब इस सुपर टेस्टी Karele ki sabji को पूरी पराठे चपाती किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही मज़ेदार बनी है ये। तो आप भी अपने घर इसी तरह Karele ki sabji बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगी, बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें।